Love infinite channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ बहुत खूबसूरत एनर्जी में होंगे, हायर एनर्जी में आप ऑलरेडी आ चुके होंगे। तो आज बात कर लेते हैं कि बहुत से लोग ट्विन फ्लेम journey में होते हुए भी नहीं समझ पाते कि क्या purpose क्या है ट्विन फ्लेम journey का। ऐसा इसलिए है क्योंकि आप अलग अलग spouse से मैरिड हैं या डिवोर्सी हैं या एक अनमैरिड है या आप मैरिड हैं, एक अनमैरिड हैं, शादी होना पॉसिबल नहीं है या एज गैप बहुत ज़्यादा है, कोई अबव फिफ्टी है तो कोई बिलो थर्टी है, तो शादी थ्री डी वर्ल्ड में हो पाना नामुमकिन सा हो जाता है। या शादी हो भी गई है आप दोनों की और आप दोनों ही ट्विन फ्लेम हैं और अलग अलग सिटीज़ में रह रहे हैं, अलग अलग कंट्रीज़ में रह रहे हैं, बात ही नहीं हो रही, यानी कि सेपरेशन फेज चल रहा है। तो नहीं समझ में आता कि इतना दुख और इतना पेन क्यों मिल रहा है, क्या रीज़न है, क्या purpose क्या है इस ट्विन फ्लेम journey का। कई लोग कहते हैं हमने तो खुशी खुशी शादी कर ली कि ट्विन फ्लेम है, खुशी खुशी इसलिए कर ली क्यों? बहुत से लोग कहते हैं हमें तो ट्विन फ्लेम से ही करनी है, क्योंकि कई बार क्या होता है उन्हें क्लियर नहीं होता कि ये एक रोमांटिक रिलेशनशिप नहीं, ये प्लेटोनिक रिलेशनशिप है जिसमें सेक्सुअल कनेक्शन तो होता है, शादी होती है, बच्चे भी होते हैं, लेकिन वो हर समय वही कनेक्शन रहे, वही फिजिकल इंटीमेसी बार बार बरकरार बनी रहे, वो ना के बराबर होता है। तो इस वजह से समझ नहीं आता कि देखिए माइंड कहता है कि हमें तो एक रोमांटिक स्टोरी चाहिए, क्योंकि हम बचपन से कॉमिक्स में, स्टोरीज़ में लोगों को इस तरह से देखते हैं, आजकल रोड्स पे भी हाथ में हाथ डाले चलते हैं, तो लगता हुआ वो कितना रोमांटिक इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप है। लेकिन असल में होता नहीं है, वो कुछ टाइम पीरियड के लिए ही होता है। वो एक तरह से हो सकता है उनका भी कोई बबल फेस चल रहा हो और हम उनको देखकर ये कर रहे हैं कि हमारे साथ ऐसा क्यों नहीं होता। तो यही बात है कि ट्विन फ्लेम journey में purpose आपका यही बनता है। I am sorry, मेरी आवाज़ दो चार दिन से ऐसी ही है, यहाँ ठंड बहुत ज़्यादा है इस वजह से <laughs> तो प्लीज़ थोड़ा सा बेयर कीजिए, thank you. इसका ट्विन फ्लेम journey का purpose यही है कि बेसिकली आपको स्पिरिचुअली ग्रो करना। स्पिरिचुअल ग्रोथ जब तक आपकी नहीं होगी तब तक आपकी सोल अवेकन नहीं होगी। कई बार सोल अवेकन को डिवाइन फेमिनाइन ये समझ लेती हैं कि मुझे पता चल गया है कि मैं ट्विन फ्लेम journey में हूँ तो मेरी सोल अवेकन हो गई है, जागृत हो गई है, बस इतना ही। नहीं, ऐसा नहीं है।
सोल अवेकन होने का मतलब ये है कि आपको अपना बेसिक purpose पता चल गया हो। The purpose of discovering your twin flame is to speed up your growth. ये purpose आपको पता चल गया हो कि मैं ट्विन फ्लेम journey में तो हूँ, सामने वाला भी ट्विन फ्लेम है मेरा और वो इस एनर्जी में है, वो भी दुखी है, मैं भी दुखी हूँ। हम दोनों ने एक दूसरे के वुंड्स को बाहर निकालना है, दुखों को बाहर निकालना है, सरफेस पे लाके ख़त्म करना है। जितनी भी तरह के, के हमारे ब्लॉकेजेस हैं अभी बरकरार, कई बार नहीं पता लगता क्योंकि हम बहुत बड़ी बड़ी पोस्ट पर होते हैं, कोई जज होते हैं, कोई वकील होते हैं, कोई प्रोफेसर्स होते हैं। आप ये सोचते हैं कि हम तो दोनों ही प्रोफेसर हैं, हम दोनों ही ट्विन फ्लेम्स हैं, हम दोनों ही जज हैं, हम दोनों ही ट्विन फ्लेम्स हैं, इतने बुद्धिमान हैं, इतने समझदार हैं, तो हम क्यों नहीं समझ पा रहे इस purpose को? बेसिकली ये purpose आपको अपने आप से मिलाता है। आपके जितने भी दुख तकलीफ़ें और जो भी बाउंडेशंस है या ब्लॉकेजेस हैं उसको रो उसको खोलता है। बचपन में ठीक है आप बहुत अच्छी पोस्ट पर बन गए, लेकिन ये नहीं है कि आपने कभी कोई दुख ना देखा हो, कभी किसी ने आपको नीचा ना गिराया हो या और भी कोई बातें ना हो पाई हो, है ना? तो उन चीज़ों को हमेशा दिल में बांध के ना रखने के बजाय सेल्फ लव करने की ओर ये लीड किया जाता है। ठीक है? तो अपनी रिलेशनशिप को उसी तरीके से इनक्रेडिबली चैलेंज करते हैं दोनों एक दूसरे को। अब आपको ये लगता होगा कि मेरा डिवाइन मस्कुलाइन मुझे चैलेंज कर रहे हैं, असल में आप भी तो उन्हें चैलेंज करते हैं, आपकी भी तो सही बातें, आप भी तो उन्हें जवाब देते हैं पलट कर कि ऐसा नहीं ऐसा, ऐसा नहीं ऐसा, मैं क्यों करूँ, मैं क्यों जाऊँ, मैं क्यों जॉब छोड़ूँ, इस तरह की बहुत सी बातें। वो कहना कुछ चाहते हैं, आप समझते कुछ हैं, समझ भी सही गए तो जवाब नहीं ठीक से दे पाते। रीज़न वही कि जो ब्लॉकेजेस हैं वो अभी बर, वहीं के वहीं बरकरार हैं। ब्लॉकेजेस का मतलब मेरा यही है कि क्या है आपका ऐसा डीपेस्ट फियर आपके दिल में, आपकी सोल में, क्या डीपेस्ट फियर है? किसी को खोने का, किसी चीज़ को खोने का, उन सबसे बाहर निकलना, उन सबसे वाकई बाहर निकलना, जॉब को खोने का, पैसा ना होने का, उन सब चीज़ों की अगर ये सारे डर होते हैं ना, तभी तो ये सारे क्राइसिस भी आ, आते हैं देखने के लिए ट्विन फ्लेम journey में। यही सब कुछ हमें देखने को मिलता है। फाइनेंशियल क्राइसिस होता है, जॉब छूट जाती है या छोड़ देने का मन करता है, या किसी किसी के षड्यंत्र के कारण छूट जाती है।
तो बेसिकली ये सारे काम होते इसलिए हैं, इसलिए नहीं होते कि थ्री डी वर्ल्ड में आपको नीचे गिरा दिया जाए, अब आप कहीं का ना रहें। भगवान ये नहीं चाहता है। भगवान को कभी दोष मत दीजिए। स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए, ताकि आपकी स्पिरिचुअल, आप अंदर झांक सकें। स्पिरिचुअल ग्रोथ तभी होती है ना जब बाहरी सारी चीज़ें बंद हो जाएं, जब बाहर के सारे दरवाजे, थ्री डी वर्ल्ड के सारे दरवाजे बंद हो जाएं, तब अपने घर अंदर के दरवाजे खोलने चाहिए, अपने अंदर, अपने थर्ड आई जिसे कहते हैं। ये बहुत ही डिफ़िकल्ट फेज़ होता है, लेकिन एक बार आप शुरू करेंगे तो आपको अच्छा लगने लगेगा, क्योंकि ट्विन फ्लेम्स एनकाउंटर करते हैं एक दूसरे को मिररिंग के थ्रू। मिररिंग मतलब जैसा आप कर रहे हैं वैसा वो, एग्जैक्टली वही नहीं लेकिन उसका अपोजिट। जैसा कि मैंने बहुत पुरानी अपनी वीडियो में भी बताया कि अगर आपको सैलेड पसंद है, उन्हें भी सैलेड पसंद है, सैलेड खाना, लेकिन सैलेड में आपको इंडियन सैलेड पसंद है, उनको रशियन सैलेड पसंद है। खाना दोनों को सैलेड है। अब दोनों को फ्रूट्स बहुत पसंद है, तो आपको एप्पल पसंद है और वो कहेंगे मुझे तो एप्पल खाना ही नहीं होता कभी भी, मुझे तो मैंगो ही खाना है। तो इस तरह की चीज़ें, ये मिररिंग है, करना दोनों ने एक ही चीज़ है। तो किसी भी तरह के डाउट्स को, फियर को अपना निकालना है बाहर आपने, वो कैसे निकलेगा? डेली अपने आप से बात कर कर, डेली मेडिटेशन करके, डेली अपनी टॉक्सिक रिलेशनशिप्स के बारे में लिख कर, किन किन के साथ आपका टॉक्सिक रिलेशनशिप है, क्यों है, क्या है, ये सारी बातें आपस में खुलकर की जाएं तो ज़्यादा अच्छी रहती हैं। ट्विन फ्लेम आपको आकर नहीं बताएंगे, वो जस्ट आपको ट्रिगर करेंगे। आपको बस इस चीज़ का इशारा समझना है कि ये आपको ट्रिगर क्यों कर रहे हैं। अगर वो आपको फ़ोन पर या बात नहीं होती है, दूर रहते हैं, अलग कंट्री में भी रहते हैं या अलग रूम में ही रहते हैं, तो वो आपको ट्रिगर करेंगे कुछ गलत बोलकर, मिरर करके, ब्लेम करके, ठीक है। तो आप उनके साथ आर्ग्यूमेंट ना करने लग जाएं, लड़ने ना लग जाएं, बल्कि उस समय सोचें कि ये मुझे क्यों कहा गया, इस शब्द के पीछे क्या कारण है। तो बस इस चीज़ को ये समझ लेना बहुत ज़रूरी है कि ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप हमेशा रोमांटिक रिलेशनशिप नेचर वाइज नहीं होती है। ये प्लेटोनिक फ्रेंड्स होते हैं, एक तरह से मेंटर होते हैं, मेंटी होते हैं, गुरु होते हैं। आप ये लगा लीजिए कि आपको अंत में जब REUNITE हो जाएंगे आप अपने आप से, उसके बाद जब आपका रीयूनियन आपके अपने ही डिवाइन मैस्कुलिन से होगा, उसके बाद आपको समझ में आएगा कि हाँ, really he was my guru and he is my guru. क्योंकि उन, उनकी प्रेजेंस से ही, उनके यूनाइट होने के बाद ही तो आपकी कुंडलिनी जागृत हुई है। उसके बाद ही तो आप अपने बारे में सोचने लगे हैं। ठीक है, आपकी बहुत अच्छी पोस्ट है, बहुत अच्छा पैसा है, बैंक बैलेंस है, नेम फेम है, उसके बाद असल में आपकी आत्मा क्या है, ये जानने के लिए डिवाइन मस्कुलाइन आपको ठक ठक करते हैं, आपको ट्रिगर करते हैं। बार बार knock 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 आपके दिमाग में ठक ठक बनी रहती है उनकी, बार बार, इतनी ज़्यादा इतनी ज़्यादा कि आपको लगता है ये इंसान मेरे दिमाग से क्यों नहीं जाते हैं। तो ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप को इस तरह से समझें कि ये वाकई एक सच्चाई है और ये ईश्वर ने डिज़ाइन किया है आपके लिए ताकि आप अपने आप को स्पिरिचुअल ग्रोथ में लेकर आ पाएँ और बहुत अच्छी तरीके से आप हमेशा और हमेशा के लिए आगे बढ़ पाएँ। क्योंकि twin flame journey love journey है, लव गिविंग journey है, नॉट कि ओवर गिविंग या over overwhelming, over giving, over कुछ भी नहीं करना है आपने, ठीक है। आपने अपने ऊपर ध्यान देना है, आपकी माइंड इस टाइम कहाँ है, क्या है, कहाँ है का मतलब पास्ट में तो नहीं चला गया, पास्ट की ख़राब कड़वी बातें तो नहीं ज़्यादा सोच रहा, या अपने ही पास्ट की तो नहीं सोच रहा, या अपनी यूनियन होने के बाद जो सेपरेशन हुआ उस उस समय क्या पास्ट था, उस रिसेंट पास्ट का तो नहीं सोच रहा हर समय, फ्यूचर में आगे क्या होगा हमेशा उसी चिंता में तो नहीं डूबा हुआ है, ये बात है। तो प्रेजेंट में रहेंगे ना, जब एन ओ डब्ल्यू नाउ की सिचुएशन में आप रहेंगे कि यस अभी अच्छा है ना तो आगे भी अच्छा होगा, अगर इस तरह की सिचुएशन में अपने दिमाग को आप अलर्ट रखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि असल में ज़िंदगी क्या है। और यही आपको ट्विन फ्लेम्स हैं जो आपको ट्रिगर कर करके आपका गुरु बनकर आपको चेताते रहेंगे, सजाते रहेंगे, संवारते रहेंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कितने खूबसूरत इंसान बनकर निखर गए हैं। तो हमेशा अपने डिवाइन मैस्कुलाइन को मनी मन I love you कहें, thank you कहें, I am sorry कहें, प्लीज़ फॉरगिव मी कहें। <laughs> ये कहिए, देखिए बहुत असर दिखेगा आपको। बहुत प्यारा रिलेशनशिप है ट्विन फ्लेम journey का, आपका अपने आप से रीयूनियन करवा देने वाला। इससे बढ़िया क्या डिवाइन journey होगी। तो डिवाइन journey है ये, डिवाइनली गाइडेड है, डिवाइन पाथ पे आप चल रहे हैं, तो डिवाइन टाइम पर ही सब कुछ होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिए अपना और अपने डिवाइन मैस्कुलाइन का। Thank you so much.